ALLAH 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 धन्यवाद DR.JAKIRNAYAK Associates मेरे जिस्म का दिया का नाम डाक्टर वर्मा है मैंने कुरान शरीप भी पड़ी है भाइविल भी पड़ी है और वेद बात की थोड़ा सा अध्यान किया है मैंने कुरान में सारी बातं अच्छी सपीन पाई है कि इनको एक बात मेरे समझ में अभी तक नहीं है ।yd अ हिए हिंदुवादी ज कहते हैं कि जन्म होता है और कुरान में बात आती है कि मुर्दे जंदे किये जाएंगे यह दोब घ्रिस अभी तक नहीं आई है हिंदू तक्वा कहता है उन्हें दखा कि जन्म वाद कि जन्म होता है मैंने डिस्करवी चैनल में यह चीज़ें देखी है और दूसरा कि आखीर में कुरान में कि मुर्दे जिन्दे किये जाएंगे मैंने इस बात को गहुत से पूछा है कि मेरे का इस बाता किलेर प्रिक्रिक्सन कोई भी members एक तो जन्मवादी दूसरा जो जन्म नहीं मानता यsm नहीं पाया मैं आपने प्राशना करता हूं कि इस बात को कुरान के माध्यम से और आपके माध्यम से मैं समझने के लिए आप से बुजारश कर रहा हूँ धन्यवाद डॉक्टर साहिब ने अच्छा सवाल पूछा है कि उधने कुरान मजीद पड़ी और सब बात को तर्स्लीम करते हैं सिर्फ एक या दो बात कि कुरान शरीफ के अंदर मौत आती है मुर्दे को वापिस से जिन्दगी दीर जाएं या आखरत में उनका जिकर है और हिंदू लोगे मानते है कि पुनर जनम में और वो डिसकोवरी चैनल पे देखें कि पुनर जनम होता है अगर आप देखेंगे सबसे उची किताब नेक्ष्ट तो पुनर जनम मतलब नेक्ष्ट जिन्दगी और एक जिन्दगी अगर आप कुरान शरीफ पड़ेंगे कई आयते हैं कि अल्ला सुभानाव ताला ने आपको जिन्दगी दी पहले आप थे नहीं जिन्दगी दी इस धरती पे आए फिर आपको मौत देंगे फि उसी तरीके से वेद में भी जिकर है अबॉट पुनर जनम नेक्ष्ट लाइफ से हू बहू जिस तरीके से कुरान में लिखा हुआ है लेकिन आम हिंदू मख़ब के जो गुरु है स्वामी है इन लोग जब ये जानने लगे एक उनको कटना ही पेश आई वो देखने लगे क कई इंसान जब पैदा होते हैं विकन जनलटु डिफेक्टि कांजब्न इफक्ट्स हागिए प्रॉ सटेलं हाज डिफेक्ट्स लिंप उइन गृजलि मृग्व छ्टि इंसान को औहटा करता है सहथ के साथ कोई इंसान कोмовेई उन दिल की बीमारीर से पैदा करता है को इंसान को अमीर घर में पाईदा करता को इनसान को गरीब घर में तो भगवान अज़स नहीं हो सकता है ना इंसाफ नहीं Гो थो यह स्वामी लोगे इन नोगने एक नई चीज निकाली कंस्कारा दो मजबं सम्सकारा जो इंगिलिश में कहते है cycle of birth and rebirth transigration of soul अंग्रेशी में कहते transigration of soul कुछे आप doctor हैं अग्रेशी में कहते Sanskrit में कहते birth, death, birth, death, birth, death कई भी वेद में नहीं लिखा हो है birth, death, birth, death कई भी वेद में नहीं लिखा है challenge मेरा यह इन दो को मिलता है भगवत गीता के श्लोक से भगवत किता का श्लोक चैप नमबर टू में वर्स नमबर ट्वनीटू में उसमें लिखा हुआ है कि जब कोई शक्स अपने कपड़े निकालता है तो वो नए कपड़े पेन लेता है उसी तरीके से रूह रूह एक नई जिसम में जाती है और ये भध्यांकर उपनिश्द में से भी इसका जिकर है अब पढ़ेंगे कि वेन कैटेपिलर वेन कैटेपिलर क्लाइंब अप दे ग्रास ऑफ ब्लेड ही जंप्स ट्यू अन्यू ग्रास सेम वेड़े सोल टेक्स न्यू बाडी जिस तरीके से कैटेपिलर घांस के उपर चड़ता है और दूसरे घांस पर जात जो कर्म के बेस के उपर कर्म और धर्म की फिलोसफी कर्म मतलब अच्छे कर्म करोंगे धर्म के इसाब से तो अगले जनम में आप अच्छे पैदा होंगे अगर आपके कर्म बुरे होंगे तो अगले जनम में आप हो सकता है कि लूला पैदा होंगे या लगना पैदा होंग और जो कहते हैं कि आप इनसान साथ बार बनेंगे ये कौन कहता है वेद नहीं कहती है ये स्वामी जी लोग कहते है कोई वेद में कहीं निखा नहीं है क्योंकि उनको ये नहीं कह सकते थे कि इनसान क्यों गरीब पैदा होता है क्यों अपाईश पैदा होता है उनकी सोच कम थी इसी लिए नहीं फिलोसफी लेका है Trans Migration of Soul आप तो डॉक्टर है मैं भी डॉक्टर हूँ आपने कई Medical Science Book में पढ़ा हुआ है कि इनसान इस दुनिया में जनम लेता है कभी नहीं कि Physiology में पढ़ा कि Anatomy में पढ़ा अगर ये Scientific Fact होता था तो हम Medical College में पढ़ते थे कि इनसान नहीं नहीं जम लेता है हम कभी भी नहीं पढ़े इससे ये साबित होता है कि Science इसको तसलीम ही नहीं करती जो आप कहे रहे हैं Discovery Channel में देखा जो आप कहे रहे हैं अगर ये हक होता था तो हमारे Scientific Book में भी ये लिका होता तो ये कहना कि Scientific Proof है कि हम जनम लेते हैं बिल्कुल गलत है इस नाम जो इसका जवाब देता है वो है कि इस नाम तसलीम करता है कि अल्ला सुभाना हो ताला कुछ लोग को अपाईश पैदा करता है कुछ लोग अच्छी सहत देता है कुछ को गरीब कुछ को हमी इसकी वज़ा है कि अल्ला ताला फर्माते है सुर्व मुल्क में सुरा नमर 67 आयत नमर 2 में अल्ला जीख खलकल मौत वला है आता अल्ला सुभानाव ताला ने मौत और जिन्दगी बनाई ताके आप लोग को जाच सके आप लोग का इंत्यान ले सके आप लोगों में से कुछ लोग अच्छे है ये जाच परताल करने के लिए ये जिन्दगी हमारे लिए इंत्यान है और अल्ला ताला फर्माते है सुरे अन्फाल में अम्त्याने आ ले मेरे तक्रीन में आपिस लोग को गरीब घर में पादाक रिए जिस शिछग्स detector के पाफ dei काइसी ङ्राम से ज्यादा seldom है यह उस के मुकाबले में धन हैं उसको 30 टका जिक देना फर्ज ह video अदमी अमीर एक्च हमिर लोग को बराबर जिक ग्राम देते कुछ लोग आदा देते कुछ लोग देते हैं नहीं तो अमीर इंसान को शायद सव फिसद मार्ग मिले या पचास फिसद मार्ग मिले या जूरो फिसद मिले वो गरीब इंसान को जकात में तो हंड़र मार्ग मिलता है हंड़र ऑट उट उसको जकात देना ही नहीं हम कहते हैं रहे बिचारा गरीब इंसान है लेकिन असल में देखे जाओ तो उसको उस इम्तियान में गुर्बत के इम्तियान में सव फीसद माक्स मिले आप समझ रहे इसी तरीके से आल्ला कहते हैं कि आपके बच्चे आपके लिए इम्तियान है हो सकते हैं मिसाल के तोर पे एक अच्छे जोड़ी है अच्छे मुसल्मान है पाश्टाय नमास पढ़ रहे हच्च को गए है रमदान में रोजा रखते है जखात देते हैं आल्ला ताला उनका और बड़ा इम्तियान लेना चाहता है जितना बड़ा इम्तियान उतना बड़ा इनाम मिसाल के तोर पे अगर आप बीए पास करते हैं तो आपको सिर्फ ग्रैजियोशन मिलता है अगर आप एम्बी बेस पास करते हैं आपको डॉक्टर कहला जाता है डॉक्टर मतलब उचाओदा इसी तरीके से अल्ला सुभाना हो सकता है कि उस जोड़ी को इम्तियान और सक देता है और ऐसा बच्चा पैदा करता है जो अपाईज है अल्ला ये देखना चाहता है कि अपाईज बच्चा पैदा करने के बावजूद वो अल्ला के उपर इमान रखता है कहने अगर इमान रखता है तो अल्ला उसे जनते फिर दोस देना च्याता है और कटीन इम्तियान और बड़ा इनाम हो सकता है कि वो इम्तियान में फैल हो जाएँगा तो ये कुरान की आयत है आपके बच्चे आपके लिए इम्तियान हैं कभी कोई बी अगर कलामेटी आती है कोई भी आपको नुकसान होता है इदर वो आपके लिए इम्चान है या आपके लिए सजा है जबी भी कोई भी आपको इनाम मिलता है वो इदर आपके लिए इम्चान है या आपके लिए रिवाड है तो इसी तरीके से क्योंके हिंदू मजभ कि जो स्वामी हैं वो इसको नहीं समझ सके इसी लिए एक नई फिलोसफी समस्कारा लेकिया है जो बिलकुल वेद में नहीं लिखिये वेद बात करता है पुनर जनम पुनर जनम मतलब नेक्स लाइफ जिसका जिकर कुराम ने भी है आखरत की जिंदगी तो वेद और कुरान से जिंदगी क्या प्राइब कर रहा है कि इस दुनिया में अप आते हैं एक बार आते हैं सही तरीके से जीएंगे तो एक बार काफी है और ये दुनिया आखरत के लिए इम्थ्याने